नमस्कार दोस्तों, jai mata di. मैं हूं आपकी दोस्त मांडवी शर्मा। मोक्ष प्रदाता है माँ skandmata. navratri के पांचवें दिन maa skandmata की आराधना करने से भक्त अपने व्यावहारिक ज्ञान को कर्म से परिवर्तित करते हैं। प्राचीन मान्यताओं के अनुसार देवी का यह रूप इच्छा शक्ति, ज्ञान शक्ति और क्रिया शक्ति का समागम है। जब ब्रह्मांड में व्याप्त शिव तत्व का मिलन इस त्रिशक्ति के साथ होता है तो स्कंद का जन्म होता है। skandmata ज्ञान और क्रिया के स्रोत आरंभ का प्रतीक बन गई हैं, आरंभ का प्रतीक मानी गई हैं। जातक को सही दिशा का ज्ञान न होने के कारण वह विफल हो जाता है। maa skandmata की आराधना करने वालों को भगवती जीवन में सही दिशा ज्ञान का उपयोग कर उचित कर्मों का फल प्राप्त होता है, सिद्धि प्रदान करती हैं। योगी जीवन इस दिन विशुद्ध चक्र में अपना मन एकाग्र करते हैं। यही चक्र प्राणियों में skandmata का स्थान है। skandmata का विग्रह चार भुजाओं वाला, ये अपनी गोद में भगवान स्कंद को बैठाए धनुष बाणधारियों छह मुंहों खो वाले वंडानन वाले रूप स्कंद में पकड़ी रहती है। नीचे वाले दोनों भुजाओं में माता कमल पुष्प रखती हैं। इनका वर्ण पूरी तरह निर्मल काली सफेद वाला है। ये कमलासन पर विराजती हैं। वाहन के रूप में इन्होंने सिंह को अपनाया है। कमलासन वाली skandmata को पद्मासना भी कहता है। उसकी सभी इच्छाएं पूर्ण हो जाती है जो इन माता को पूजता है और उनको सुख शांति भी मिलती है। ये थी एस एम न्यूज़ की रिपोर्ट।